हेलो गाइस वेलकम टू कॉरेंट अफियर्स फंडा दोस्तों सब्सक्राइब में 2056 टोटल वेकेंसी आई हैं आपको दाना चाहूँगा कि वारत का बैंकिंग सेक्टर का सबसे टफेस एक्जामनेशन में से एक कहलाता है आपने दिखा होगा लाइसी आता है बीपेस प्यों आता है लेकिन जब आता है तो कई लोगों के मन में धाड़ा रहती है क्यार मैं एस वे प्यों नहीं बनूंगा क्योंकि वाट टफ है मेरा सेलेक्शन इसमें नहीं हो पाएगा मैं आपको इस पूरे एक्जामनेशन का ओबर विदाना चाहूँगा कि इस पेपर में कितनी फ निकला वह बहुत परिशान थे यह मैं आपको दा रहा हूं 2018 2019 वेच का तो उस दौरान वह इतने परिशान थे कि उनका जब आई पेस क्लिरिकल एक्जाम नहीं निकला तो उन्होंने का आप तो मेरा को एक्जाम क्वालिफाई नहीं हो सकता है आप बिलिब में आज के समय मे आगरा में जो है पोस्टिंग है एक बंदे की Svipo में और एक दूसरा बंदा है वो दोस्तो पटना में है तो यह अल्टिमेटली यह है कि अगर आप से क्लिरिकल क्वालिफाई नहीं हो रहा है तो क्या प्यों क्वालिफाई पाएगा यह बिल्कुल डिफरेंट है क्यों इतना ज्यादा टफ होता है देखो यार एसवेगा प्रिलिम्स आल्मोस्ट इजी रहता है प्रिलिम्स में आप ऐसा मान कर चलो कि पेपर में आप बहुत बढ़िया कर लोगे और आप इसली क्वालिफाई कर जाओगे हाई भाई कटॉप भी जाती है क्योंकि पेपर क में दोस्तों ऐसे कोश्चन साते हैं कि आप एक सेट भी नहीं सौल कर पाते हो मतलब पेपर इतना ज़्यादा डैस्ट में आता है पूरी पेपर की जो प्रोसेसिंग हो बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव होती है तो यह पूरी जो रेस है वह धीरे धीरे स्टार्ट करने की और ज़्यादा तर मेंस लेवल के कुश्चन पर जितनी जल्दी आप आ जाओगे उतनी जल्दी आप एस वेपियो की रेस में बने रहोगे देखो मैं आपको एक्चुल भी बता रहा हूं मैं यह नहीं कहूंगा कि आप इजी इजी बनाते हो और आपका एस वेपियो क्वा क्वालिफाई कर ले जाओगे प्रिलम्स मैटर बिल्कुल भी नहीं करता यहां पर और अच्छे कासे नंबर 75-78 ऐसे मार्क्स आप फिलम्स में ला सकते हो मुद्दा आएगा हमारा मेंस के लिए दो मेंस में आपका स्क्रीनिंग भी है आप देख सकते हो कि आपका जीडी प स्क्रीक्टिब भी होता है तो पेपर में काफी कुछ है यह पूरा का पूरा मैटर आपका मेंस का रहता है अब अच्छा सा गेम प्लान मनाओ कि देखो मैं आपको थोड़ा सा एक ब्यू बता रहा हूं पेपर में जिस तरीके से मैंना भी यहां पर देखा कि जो मेंस है होगा स्टेकंड बीक में एड्मेट कार्ड स्टार्ट होंगे तो आप देख लो अभी आपका अक्टूबर स्टार्ट हो रहा है टूबर नॉम्बर दिसंबाद नियर अबाउट मेंस के आपको आपको मिलेगा आप इस तरीके से डिवाइट करो कि मैं स्टार्टिंग के पूरा मेंस के दोरान भी पिल्लम्स एक्जाम होता रहेगा और मेरी मेंस की त्यारी में दो सब्जेक्ट पजल डियाई यह मेरे चलते रहेंगे इनके लिए में में मौक टस का ही सारा लूँगा दोको मार्केट में अलगलग मॉक टस अबलेवर हैं मैं आपको यही कहूंग मैं एक फ्री टेस्स का लिंग दे दूंगा इस वे प्योर लेटेड तो बहां से आप मेंस बनाओगे तो आपको खुद आइडिया लगेगा कि यह कैसा है जो लोगा ने लाश्टियर पेपर दिया था और जो एक दौट और दे चुके हैं उनके चांसे ज्यादा होते हैं प अपना सेलेक्शन लेकर चला जाता है उसके पीछे का रेजन क्या है कि वह बहुत लगकर त्यारी करता है अगर आप टुकड़ों में त्यारी करोगे जैसे आपने छे महींने त्यारी की फिर आपने पार्ट टाइम जॉब स्टार्ट कर दी आप एस्परेंट तो फिछले त जलती है आपकी आप इस पेपर की रेस्प में हो 2000 प्लस वेकेंसी हैं और मुझे लग रहा है कि अच्छा मौका है और आप यहां पर काफी कुछ कर सकते हो बाकी मैंने आपको मौक टेस्स बता रखे हैं आप एक बार प्रेक्टिस मौका में इसका टेस्ट बनाओगा आपको काफी हेल्प मिलेगी और आपकी जो इस सेलेक्शन की जर्णी है इसमें दोस्तों आप सेलेक्शन लोगे नहीं बलकि आप आगे भी अपनी तयारी आगे स्टार्ट रखोंगे जो रेगलेटे थार्डीस के एक्जाम होते हैं आप उसमें पाटिस्पेट करोगे आपका एक म अच्छ वीडियो